Hello and welcome to BrijBala Education YouTube channel. आज की इस एजुकेशनल वीडियो में बच्चों हम डिस्कस करने जा रहे हैं class ninth English supplementary reader के chapter a house is not a home को। स्टूडेंट्स, बड़ा ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है, ठीक है। इसमें एक स्कूलिंग सिस्टम के बारे में बता रखा है, एक बच्चे के बारे में बता रखा है जिसके घर में आग लग जाती है और वो उस आग में अपना सब कुछ खो देता है। घर में लगने वाली उस आग के बाद किस तरीके से वो अपने आप को रीबिल्ड करता है, किस तरीके से अपने घर को रीबिल्ड होते हुए देखता है, उसी के बारे में ये स्टोरी है। तो जैन गोडियोसियो की एक बड़ी ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है, पढ़ने में मज़ा आएगा आपको। तो चलिए शुरू करते हैं स्टोरी को, a house is not a home को। देखिए क्या होता है, लड़का खुद अपनी स्टोरी सुना रहा है, बता रहा है। My first year of high school felt awkward. High school का मेरा पहला साल मेरे लिए बड़ा अजीब रहा, ज़्यादा अच्छा नहीं रहा। जूनियर हाई स्कूल को ख़त्म करने के बाद, जूनियर हाई स्कूल में मैं अपनी क्लास का टॉपर था। After leaving junior high at the head of my class with all the seniority the upper grade levels could afford me, it felt strange starting over as a freshman. Junior high school में, यानी सिक्स सेवन एट्थ के आसपास की स्कूल की बात कर रहा है ये। तो जूनियर हाई स्कूल में क्लास में टॉप पे फिनिश करने के बाद जो सीनियोरिटी मैंने जूनियर हाई स्कूल में एंजॉय की थी, वो सीनियोरिटी मेरी ख़त्म हो गई। और जब मैं नए स्कूल में गया, जब मैं हाई स्कूल में गया, तो वहाँ मैं फ्रेशमैन था, सबसे छोटा था, जूनियर था वहाँ पे। स्कूल जो था, ये जो नया स्कूल था, ये मेरे पुराने स्कूल से डबल था। To make matters worse, my closest friends were sent to a different high school. I felt very isolated. और मेरे लिए सिचुएशन तब और ज़्यादा ख़राब हो गई जब मेरे नज़दीक के फ्रेंड्स को, मेरे क्लोज फ्रेंड्स को दूसरे हाई स्कूल में भेज दिया गया और मेरे को कहीं और एडमिट करवा दिया गया। I missed my old teachers so much that I would go back and visit them. मैं अपने पुराने स्कूल के टीचर्स को इतना याद करता था कि मैं अक्सर मेरे पुराने स्कूल में उनसे मिलने के लिए जाया करता था। They would encourage me to get involved in the school activities so that I could meet new people. मेरे पुराने स्कूल के टीचर्स मुझे सलाह देते कि तुम नए स्कूल में नई नई एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व हुआ करो, इससे तुम्हें नए बच्चों से, नए लोगों से मिलने का, उनसे दोस्ती करने का मौका मिलेगा और तुम्हारा नए स्कूल में मन लग जाएगा। They told me that in time I would adjust and probably end up loving my new school more than I had my old one. मेरे टीचर्स मुझे समझाते थे कि मैं जल्दी ही अगर कोशिश करूंगा तो नए स्कूल के माहौल में एडजस्ट कर जाऊंगा और शायद मुझे अपना नया स्कूल अपने पुराने जूनियर हाई स्कूल से भी ज़्यादा पसंद आने लगेगा। They made me promise that when that happened I would still come by and visit them from time to time. मेरे टीचर्स ने मुझसे प्रॉमिस लिया कि जब मेरा मन लग जाएगा अपने, अ, नए स्कूल में, तब भी मैं अपने पुराने स्कूल को और उसके टीचर्स को नहीं भूलूंगा और समय-समय पे आके उनसे मिलता रहूंगा। I understood the psychology in which, in what they were saying, but I took some comfort in it nonetheless. मैं उनकी सोच को समझ रहा था कि वो मुझे क्या समझाना चाह रहे थे, लेकिन मेरे पुराने टीचर्स से बात करके, मेरे मेरे पुराने साथियों से बात करके मुझे हमेशा कंफर्ट फील होता था, ठीक है, मुझे थोड़ा सा आराम फील होता था। एक Sunday afternoon, not long after I had started high school, I was sitting at home at our dining room table doing homework. एक संडे की आफ्टरनून को मुझे ज़्यादा वक्त नहीं हुआ था मेरे नए हाई स्कूल में एडमिशन लिए, मैं अपने डाइनिंग रूम डाइनिंग रूम में बैठ के, डाइनिंग रूम टेबल पे बैठ के अपना होमवर्क कर रहा था। It was cold and windy fall day and we had a fire going in our fireplace. काफ़ी ठंडा और तेज़ हवाएं चल रही थी बाहर, ऐसा दिन था, और हमारे घर में एक फायर प्लेस था, एक चिमनी था जिसमें आग जल रही थी। आपने कई बार फिल्म्स वगैरह में देखा होगा ऐसा। इंडिया में अक्सर ऐसी चीज़ें नहीं बनाई जाती, फायर प्लेसेस नहीं बनाए जाते, क्योंकि इंडिया में ठंड उतनी नहीं पड़ती। लेकिन जहाँ की ये स्टोरी है, जिस बैकग्राउंड की ये स्टोरी है, यूएस यूके बैकग्राउंड की स्टोरी है, वहाँ पे ठंड बहुत ज़्यादा पड़ती है, तो लोग अक्सर अपने घरों में एक फायर प्लेस बना लेते हैं, ठीक है, जहाँ आग जलती है तो पूरा घर गर्म रहता है। तो फायर प्लेस में आग जल रही थी। As usual my red tabby cat was lying on the top of my papers, purring loudly and occasionally swatting at my pen for entertainment sake. हर बार की तरह मेरी एक पालतू रेड कलर की टैबी कैट मेरे पेपर्स के ऊपर बैठी हुई थी, पर यानी वो आवाज़ निकाल रही थी ज़ोर ज़ोर से, और कई बार बीच बीच में वो सिर्फ मज़े के लिए मेरे पेन पे हाथ भी मार देती थी, स्वेट भी कर देती थी, हाथ भी मार देती थी, हाथ भी लगा देती थी। She was never far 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 from me, वो कभी मुझसे दूर नहीं जाती थी। I had rescued her when she was a kitten and somehow she knew that I was the only one responsible for giving her her the good life. मैंने उसको तब बचाया था जब वो एक छोटी किटन थी, और शायद उसको भी पता था किसी तरीके से कि मैं जिम्मेदार हूँ उसकी अच्छी ज़िंदगी के लिए, इसलिए शायद वो हमेशा मुझसे चिपकी रहती थी। My mother kept stoking the fire to keep the house nice and warm. मेरी जो मदर है वो बार बार आग में लकड़ी वगैरह या कोयला वगैरह डाल रही थी ताकि आग जलती रहे, घर गर्म बना रहे। Suddenly I smelled something strange. अचानक मुझे किसी अलग सी चीज़ की smell I. And then I noticed it, और फिर मैंने नोटिस किया smoke pouring in through the seams of the ceiling. Ceiling के अंदर से, सीलिंग के ऊपर से जो है काला धुआं निकल रहा था। The smoke began to fill the room so quickly that we could barely see. मैंने जब नोटिस किया उसके कुछ समय बाद ही, बहुत जल्दी ही इतना धुआं उस कमरे में भर गया कि हम देख भी नहीं पा रहे थे। Groping our way to the front door, we all ran out into the front yard. ठीक है, फ्रंट डोर की तरफ अपना रास्ता ढूंढते हुए हम अपने बाहर के आंगन की तरफ, बाहर के यार्ड की तरफ भागे। By the time we made our way outside, the whole roof was engulfed in flames and it was spreading quickly.
जैसे ही हम घर के बाहर निकले, पूरा जो छत था हमारा वो आग की लपटों में घिर चुका था और बहुत जल्दी आग पूरे घर में फैल रही थी। I ran to the neighbours to call the fire department. मैं पड़ोसियों के घर भागा फायर डिपार्टमेंट में बात दे, इंफॉर्मेशन देने के लिए। While I watched my mother run back into the house, और मैंने तभी अपनी मम्मी को वापस घर के चलते हुए घर के अंदर जाते हुए देखा। My mother then ran out of the house carrying a small metal box full of important documents. मेरी मदर घर के अंदर गई और एक छोटा मेटल बॉक्स जिसमें इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स थे हमारे, वो लेके बाहर आई। She dropped the case on the lawn and in a crazed state ran back into the house. जैसे ही वो बाहर आई, उन्होंने वो मेटल बॉक्स नीचे गिरा दिया और एक पगलाई सी स्टेट में, क्रेज स्टेट यानी पागल सी लग रही थी वो, दोबारा घर के अंदर भाग गई, जलते हुए घर के अंदर। I knew what she was after. मुझे पता था वो क्या करने की कोशिश कर रही हैं। My father had died when I was young. मेरे पापा की तब डेथ हो गई थी जब मैं काफ़ी छोटा था। And I was certain that she was not going to let his pictures and letters go up in flames. और मुझे इस बात का पक्का पता था कि वो इतनी आसानी से अपने पति के लेटर्स को, उनकी यादों को आसानी से आग में जलने नहीं देंगी। They were the only things that she had to remember him by. यही वो चीज़ें थी जिनसे वो मेरे फादर को याद किया करती थी। Still I screamed at her, mom no. लेकिन फिर भी मुझे पता था वो रुकेंगी नहीं, लेकिन फिर भी मैंने उनको रोकने के लिए आवाज़ लगाई, मम्मी प्लीज़ अंदर मत जाओ, आग में मत जाओ। I was about to run after her when I felt a large hand hold me back. It was a fireman. मैं उनके पीछे दौड़ने ही वाला था कि एक बड़े से हाथ ने मुझे रोक लिया। ये एक फायरमैन का हाथ था, फायर की फायर फाइटर्स वहाँ पे आ चुके थे। I hadn't even noticed that the street had already filled with the fire truck. मैंने ये चीज़ नोटिस भी नहीं की थी कि गली में फायर ट्रक्स आ चुके थे। I was trying to free myself from his grasp, yelling, you don't understand, my mother is in there. मैं अपने आप को उन फायर फाइटर्स से छुटाने की कोशिश कर रहा था और चिल्ला रहा था, आप लोग समझ नहीं रहे, मेरी माँ अंदर है, मुझे अंदर जाने दो, मुझे उनको बचाना है, वो जल जाएंगी। He held on me while other fire fighters ran into the house. उस फायरमैन ने मुझे पकड़े रखा और जबकि उसके साथी फायर फाइटर्स घर के अंदर गए। He knew that I was acting very logically, uh, I wasn't acting very logically, and if he were to let go, I'd run. He was right. Uh, उस फायरमैन को शायद पता था कि मैं लॉजिकली यानी सोच समझ के डिसीजन नहीं ले रहा हूँ, ठीक है, आउट ऑफ रश डिसीजन ले रहा हूँ, और अगर उसने मेरा हाथ छोड़ा तो मैं भागते हुए भागते हुए जाऊंगा और जलते हुए घर में घुस जाऊंगा अपनी माँ के पीछे। और वो सही भी था इस मामले में, ठीक है, इसलिए उसने मुझे पकड़ा नहीं, उसने मुझे पकड़े रखा, छोड़ा नहीं। It's all right, they'll get her, he has said. तुम्हें चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, बाकी जो फायर फाइटर्स हैं, मेरे जो साथी फायर फाइटर्स हैं, वो तुम्हारी माँ को ले आएंगे। He wrapped a blanket around me and sat me down in our car. उन्होंने मेरे मेरे को एक कंबल उड़ाया और मुझे कार में बैठा दिया। Soon after that a fireman emerged from her house.
कुछ देर बाद ही एक दूसरा फायरमैन हमारे घर से बाहर निकला with my mom in tow. वो मेरी मदर को साथ लेके आ रहा था, ठीक है, हाथ पकड़ के साथ लेके आ रहा था। He quickly took her over to the truck, ठीक है, and put an oxygen mask on her. वो जल्दी से, अ, उसको, मेरी मदर को ट्रक के पास लेके गए और एक ऑक्सीजन मास्क उनकी नाक के पास लगाया। I ran over and hugged her. मैं मेरी माँ के पास दौड़ा दौड़ा गया और उसको गले लगा लिया। All those times ever I ever argued with her and hated her vanished at the thought of losing her. मैंने कई बार मेरी माँ के साथ बहस की थी, झगड़ा किया था, आर्ग्यूमेंट्स की थी। ये सारे झगड़े एक मिनट के अंदर ख़त्म हो गए जब मेरे मन में ख्याल आया कि मैं अपनी माँ को खो सकता हूँ, मेरी माँ मर सकती है, ठीक है। She is going to be okay said the fireman. Fireman ने कहा ये ठीक हो जाएंगी। She just inhaled a little smoke. थोड़ा सा धुआं इन्होंने सांस के साथ अंदर ले लिया है, ये जल्दी ठीक हो जाएंगी, कोई घबराने की बात नहीं है। And then he ran back to fight the fire while my mother and I sat there dazed. तो वो फायरमैन ऐसा कह के, अ, आग को बुझाने के लिए अपने काम में लग गया, और जबकि मैं और मेरी माँ वहाँ पे डेज्ड, मतलब ये क्या हो गया हमारे साथ ऐसा सोचते हुए, हमारे जलते हुए घर को निहारते हुए वहाँ बैठे रहे। I remember watching my house burn down and thinking that there was nothing I could do about it. मुझे याद है कि कैसे मैं अपने घर को जलते हुए देख रहा था और मैं इसके, इसको बचाने के लिए कुछ भी नहीं कर सकता था। फाइव आवर्स आफ्टर लेटर, पाँच घंटे बाद, the fire was finally out, आग बुझ चुकी थी। Our house was almost completely burned down, हमारा घर लगभग पूरे तरीके से जल चुका था। But then it struck me, लेकिन तभी मुझे ख्याल आया, I hadn't seen my cat, मैंने अपनी प्यारी कैट को तो काफ़ी समय से देखा ही नहीं है। Where was my cat, मेरी कैट कहाँ है? Much to my horror I realised that she was nowhere to be found. और मैं तब और ज़्यादा डर गया जब मैंने देखा कि मेरी कैट किसी ने भी नहीं देखी है, किसी को भी नहीं दिखी है, आसपास है ही नहीं। Then all at once it hit me, the new school, the fire, my cat. I broke down in tears and cried and cried. तभी मुझे याद आया कि मेरे साथ तो सब कुछ बुरा हो रहा है। नया स्कूल जहां मैं एडजस्ट नहीं कर पा रहा हूँ, मेरे घर में आग लग गई, ठीक है, मेरी मदर मरते मरते बची और मेरी कैट अब मुझे मिल नहीं रही है। तो सब कुछ गलत हो रहा था मेरी ज़िंदगी में। मुझे ये लग रहा था कि मेरा घ-, मेरे घर के साथ साथ मेरी ज़िंदगी भी तबाह हो गई है, ठीक है। तो मैं रो रहा था बुरी तरह से। I was suffering loss big time, ठीक है, मैं बहुत ज़्यादा नुकसान में था, बहुत ज़्यादा दुखी था मैं। The fire wouldn't let us go back into the house that night. उस रात भी फायरमैन ने आग बुझने के बाद भी हम लोगों को घर के अंदर जाने नहीं दिया, बचे हुए घर में, जले हुए घर में जाने नहीं दिया। It was still too dangerous, अभी भी वो काफ़ी खतरनाक था अंदर जाना। Dead or alive I couldn't imagine living without knowing about my cat. वो जिंदा है या मर गई, मेरी कैट के बगैर के बारे में जाने बिना मैं वहाँ से जाने को तैयार नहीं था। Regardless I had to go, लेकिन क्योंकि कुछ भी खबर नहीं थी, कहीं वो मिल नहीं रही थी, इसीलिए मुझे जाना पड़ा मजबूरन। We piled into the car with just the clothes on our backs and a few of the firemen's blankets and made our way to the grandparents' house to spend the night.
तो हमने हमारे जो कपड़े हमारे बैकपैक्स वगैरह में थे, थोड़े बहुत फायरमैन ने जो हमें कंबल दिए थे वो सारे लेके हम अपने ग्रैंड पेरेंट्स के घर में चले गए। ठीक है, देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ पे ग्रैंड पेरेंट्स के घर में जाना, हमारे यहाँ तो क्या होता है, ग्रैंड पेरेंट्स का घर जो होता है वो लगभग अपना ही माना जाता है, लेकिन वहाँ पे सबका अपना अपना घर अलग अलग होता है। एक गेस्ट की तरह जाता है बेटा अपने पापा के घर में और पापा बेटा पोता अपने दादा के घर में। तो ग्रैंड पेरेंट्स के घर पे जाना यानी एक तरीके से विजिटर के तौर पे वो जा रहे थे। The next day Monday I went to school. अगले दिन मंडे को मैं स्कूल में गया। When the fire broke out I was still hearing the wearing the dress I had worn to church that morning, but I had no shoes. जब आग लगी तो मैंने अभी भी वही ड्रेस पहन रखी थी जो मैं चर्च में पहन के गया था, लेकिन मेरे पास शूज़ नहीं थे। I had kicked them off when I was doing my homework. मेरा होमवर्क शुरू करने से पहले मैंने उनको निकाल के साइड में कर दिया था, किक ऑफ कर दिया था। They became yet another casualty of the fire. वो भी आग की भेंट चढ़ गए थे। So I had to borrow some tennis shoes from my aunt. इसलिए मुझे मेरी आंट से टेनिस शूज़ मांगने पड़े। Why couldn't I just stay home from school? मैं अपनी मदर के को बोलता था कि मुझे स्कूल भेज क्यों रही हो, इतनी बड़ी ट्रेजेडी हुई है, इतनी बड़ी दुर्घटना हुई है, तो मैं स्कूल की छुट्टी क्यों ना ले लूँ। My mother wouldn't hear of it. मेरी मदर मेरी कुछ नहीं सुनती थी। But I was totally embarrassed by everything. लेकिन मेरे आसपास जो कुछ भी हो रहा था उससे मुझे बड़ी एम्बेरसमेंट फील हो रही थी। The clothes I was wearing looked weird. जो कपड़े मैंने पहन रखे थे वो बड़े ही वियर्ड पहन रखे थे। I had no books or homework. मेरे पास किताबें नहीं थी, होमवर्क नहीं था। मेरा बैकपैक जल चुका था आग, आग में। I had my my life in that backpack. मेरी ज़िंदगी भी उस बैकपैक की तरह हो गई थी। I the more I try to fit in the worse it got. जितना मैं एडजस्ट करने की कोशिश करता मेरी ज़िंदगी के साथ, उतनी ही मेरी ज़िंदगी बुरी होती रहती। जैसे बैकपैक में हम जितना सामान एडजस्ट करने की कोशिश करते हैं उतना ही वो, जैसे बैकपैक भारी हो जाता है, फटने वाली हालत में आ जाता है बैकपैक ज़्यादा सामान डालने से, एडजस्ट करने की कोशिश जब वो करता है, उसी तरीके से मेरी ज़िंदगी भी हो चुकी थी। जितना मैं एडजस्ट करने की कोशिश कर रहा था मेरी ज़िंदगी और बुरी होती जा रही थी। Was I destined to be an outcast and geek all my life? क्या मेरी पूरी ज़िंदगी में ऐसी आउटकास्ट और गीक बना रहूँगा? ठीक है, इसका मतलब होता है कि जिसको सोसाइटी में एक्सेप्ट नहीं किया जाता, जिसको अलग थलग समझा जाता है। That's what it felt like. इस वक्त मेरी ज़िंदगी कुछ ऐसी ही थी। I didn't want to grow up, change or have to handle life if it was going to be this way. मैं बड़ा होना नहीं चाहता था, बदलना नहीं चाहता था और ज़िंदगी को संभालना नहीं चाहता था बड़े होके, अगर ज़िंदगी मुझे इस तरह के ट्रेजेडीज़ दिखाने वाली है तो। I just wanted to curl up and die. मैं विश कर रहा था कि मैं किसी चीज़ में कर्ल अप हो जाऊं और मर जाऊं, इस दुनिया से विदा ले लूं, चला जाऊं यहाँ से, अगर ज़िंदगी इतनी ही बेकार होने वाली है तो।
I walked around school like a zombie. मैं एक ज़ोंबी की तरह स्कूल में इधर उधर घूम रहा था। Everything felt surreal and I wasn't sure what was going to happen. हर कोई ऐसा था बिल्कुल ब्लैंक हो गया है, बिल्कुल ख़राब हो गया है, ख़त्म हो गया है और मुझे पता नहीं था कि अब आगे क्या होने वाला है मेरे साथ। All the security I had known, जितनी भी सिक्योरिटीज, जितनी भी पोजेशंस, जितनी भी प्यारी चीज़ें मेरे पास थी, मेरा पुराना स्कूल, मेरे दोस्त, मेरा घर, मेरी कैट, सब कुछ मुझसे छीन लिया गया था। Everything had been ripped away from me, मुझसे सब कुछ छीन लिया गया था। When I walked through what used to be my house after school that day, I was shocked to see how much damage there was. जब मैं घर वापस आ रहा था स्कूल से, रास्ते में मेरा पुराना घर जो जल चुका था वो पड़ा, तो मैंने देखा कि कितना डैमेज हो चुका था वहाँ पे। Whatever hadn't burned was destroyed by water. जो कुछ भी जलने से बच गया था वो उस पानी ने नष्ट कर दिया था जो पानी आपको बुझाने के लिए डाला गया था। जो केमिकल्स डाले गए थे उन्होंने बची कुछ चीज़ों को भी तबाह कर दिया था। The only material things not destroyed were the photo albums, documents and some other personal items that my mother had managed to heroically rescue. सिर्फ कुछ ही चीज़ें बची थी, वो फोटो एल्बम, डॉक्यूमेंट्स और कुछ और पर्सनल चीज़ें जो मेरी मदर हीरोइकली, अ, जलते हुए घर से बाहर लेके आई थी। But my cat was gone and my heart ached for her. लेकिन मेरी बिल्ली जा चुकी थी, मिल नहीं रही थी और मेरे दिल में बड़ा दर्द था, मैं बड़ा परेशान था मेरी बिल्ली के ना मिलने की वजह से। But there was no time to grieve. मेरे पास दुखी होने का समय नहीं था। My mother rushed me out of the house. We wouldn't have to find a, uh, we would have to find a place to live. I would have to go buy some clothes for school. मेरे पास दुखी होने का भी समय नहीं था। मेरी, जैसे ही मैं घर आया, मेरी मदर ने फटाफट नए घर में, किराए के घर में जैसे ही मैं आया, मेरी मदर ने फटाफट ग्रैंड पेरेंट्स के घर में मैं आया, मेरी मदर ने फटाफट मुझे, अ, बाहर ले आई मुझे, और हमें एक नया घर ढूंढना था रहने के लिए, और मुझे कुछ नए कपड़े और किताबें वगैरह खरीदनी थी स्कूल के लिए। We had to borrow money from our grandparents because there were no credit cards, cash or even my identification to be able to withdraw money from the bank. हमें दादा दादी से पैसे उधार लेने पड़े क्योंकि हमारे पास क्रेडिट कार्ड्स, कैश और जो हमारे आईडी थी, ठीक है, पैन कार्ड जो भी होते हैं हमारे आसपास, जो भी आईडी थी बैंक में पैसा निकालने के लिए चाहिए होती है, वो सारी जल चुकी थी। तो बैंक वालों को क्या दिखा कि हम पैसा निकलवाते। Everything had gone up in smoke, धुएँ में सब कुछ जल चुका था। That week the rubble that used to be our house was being cleared off the lot. उस पूरे हफ्ते वो रुबल यानी जला हुआ घर का अवशेष, जले हुए घर के रिमेन्स, उनको साफ किया जा रहा था। Even though we had rented an apartment nearby, I would go over to watch them clear away debris. वैसे तो हमने पास में एक अपार्टमेंट किराए पे ले लिया था, लेकिन मैं अक्सर अपने पुराने जले हुए घर को देखने जाता। वहाँ पे जो लोग हैं वो मेरे घर के डेबरी को, उसको मलबे को साफ कर रहे होते थे। Hoping that my वो cat was somewhere to be found. मैं अक्सर इसी, अ, होप में वहाँ जाता था कि शायद मुझे बिल्ली मुझे, मेरी बिल्ली मुझे मिल जाए। She was gone, वो जा चुकी थी। I kept thinking about her as that vulnerable little kitten. मैं आज भी अपनी बिल्ली को वो छोटा सा बिल्ली का बच्चा ही समझता था जो काफ़ी वल्नरेबल है, जिसको आसानी से चोट लग सकती है, जिसकी जान बड़ी आसानी से जा सकती है। In the early morning when I would disturb her and get out of bed, she would tag along after me, climb my robe and crawl into my pocket to fall asleep. अक्सर क्या होता था, मैं सुबह जल्दी उठता था, उसको भी डिस्टर्ब कर दिया करता था, ठीक है, वो भी बेड से, वो भी उठ जाती, मैं भी उठ जाता, वो मेरे पीछे पीछे मुझे फॉलो करती, मेरे कपड़ों के ज़रिए मेरे ऊपर चढ़ के मेरी जेब में जाके सो जाती थी वो, जबकि मैं तैयार होने लग जाता था। I was missing her terribly. मुझे मेरी बिल्ली की बड़ी बहुत ज़्यादा याद आ रही थी। It always seems that bad news spreads quickly. जो बुरी खबरें होती हैं वो बड़ी जल्दी फैलती हैं। And in my case it was not different. और मेरा केस कुछ अलग नहीं था। Everyone in high school including the teachers was aware of my flight, plight, sorry. मेरे नए हाई स्कूल में सब मेरे दर्द को, मेरी प्लाइट को समझ रहे थे, सबको मेरे साथ जो ट्रेजेडी हुई थी उसका पता था। I was embarrassed if somehow I were responsible. मैं ऐसे एम्बेरस हो रहा था कि जैसे वो आग मेरी वजह से लग रही हो। वैसे तो एम्बेरसमेंट नहीं होनी चाहिए थी उसको, क्योंकि बाकी लोग उससे उसका हाल चाल पूछ रहे होंगे, उसको सिंपैथी दिखा रहे होंगे, लेकिन वो इस चीज़ से भी एम्बेरसमेंट फील कर रहा था narrator. When a way to start, what a way to start off a new school, कितना अच्छा तरीका था न्यू स्कूल को स्टार्ट करने का। तो ये आयरोनिकली ये बात कह रहा है। This was not the kind of attention I was looking for. मेरे नए स्कूल में मुझे अटेंशन तो चाहिए थी, मुझे दोस्त तो बनाने थे, लेकिन इस तरह की अटेंशन नहीं चाहता था मैं। अगले दिन स्कूल में people were acting even more strange than usual. अगले दिन मेरे स्कूल में जो टीचर्स थे, मेरे साथ पढ़ने वाले थे, जूनियर्स थे, सीनियर्स थे, वो और भी ज़्यादा अजीब सा व्यवहार कर रहे थे मेरे साथ। I was getting ready for my gym class at my locker. मैं अपने लोकर में से, अ, कपड़े वगैरह निकाल रहा था, मेरी जिम क्लास के लिए तैयार हो रहा था। People were milling around me, लोग मेरे चारों तरफ इकट्ठे हो गए। Asking me to hurry up, मुझे कहा जल्दी चलो जल्दी चलो जिम क्लास है। बड़ा अजीब सा मुझे लगा। I thought it strange but in the light of the past few weeks nothing would surprise me. मुझे बड़ा स्ट्रेंज सा लगा, ये आजकल मेरे, मेरे साथ, मेरे आसपास क्यों इकट्ठे हैं, मुझे ऐसे क्यों जल्दी करने के लिए कह रहे हैं। लेकिन पिछले कुछ हफ्तों में मेरे साथ जो कुछ भी हुआ था, मुझे, मेरे लिए कुछ भी सरप्राइजिंग नहीं था। It almost seemed that they were trying to shove me into the gym. ऐसा लग रहा था कि वो मुझे धक्का दे के पुश करके जिम में ले जाने की कोशिश कर रहे हैं, और फिर बाद में मुझे पता चला कि वो ऐसा क्यों कर रहे थे। There was a big table set up with all kinds of stuff on it just for me. एक बड़ा सा टेबल जिम में रख रखा था जिस पे बहुत सारा सामान था, नया नया सामान था, और वो सारा सामान मेरे लिए था। They had taken up a collection and bought me school supplies, notebooks, all kind of different clothes, jeans, tops, sweatshirts.
उन्होंने शायद कुछ कलेक्शन की थी, सबसे पैसे इकट्ठे किए थे और मेरे लिए स्कूल सप्लाईज, नोटबुक्स, कपड़े, जीन्स, टॉप्स, स्वेट सूट्स मेरे लिए नए नए खरीद के लेके आए थे सारे मिल के, मेरे नए स्कूल के बच्चे, टीचर्स वगैरह। It was like Christmas, मेरे लिए तो क्रिसमस की तरह था ये। I was overcome by emotion, मैं बड़ा इमोशनल हो गया, भावुक हो गया मैं। People who had never spoken to me before were coming up to me to introduce themselves. जिन लोगों ने मुझे आज, मुझसे आज तक बात नहीं की थी, वो मेरे पास आके मुझसे इंट्रोडक्शन कर रहे थे, जान पहचान बढ़ा रहे थे, मेरा हालचाल जान रहे थे। I got all kinds of invitation to their houses, और मुझे मेरे बहुत सारे दोस्त बने और बहुत सारे दोस्तों ने मुझे मेरे घर आने का, मुझे मतलब घर आने का इनविटेशन दिया, आओ कभी घर पे आओ, ठीक है, फ्रेंडशिप आगे बढ़ाते हैं। Their genuine outpouring of concern really touched me. उन्होंने जिस तरीके से कंसर्न दिखाया, जिस तरीके का अपनापन उन्होंने दिखाया, दिखाया, मैं काफ़ी टच हो गया, ठीक है। मुझे लग रहा था कि मेरी ज़िंदगी मेरे घर के साथ जल गई है, तबाह हो गई है, नष्ट हो गई है, लेकिन ऐसा नहीं था। बहुत से ऐसे लोग थे जो चाहे मुझसे अनजान थे, लेकिन फिर भी मेरी फ़िक्र कर रहे थे, ठीक है, मेरी सिचुएशन को समझते थे और शायद ज़िंदगी दोबारा रीबिल्ड हो सकती है। In that instant I finally breathed the sigh of relief, और उसी वक्त मैंने एक राहत की सांस ली and thought for the first time that things were going to be okay. और शायद कई हफ्तों में पहली बार मुझे ऐसा लगा कि सब कुछ ठीक हो जाएगा धीरे धीरे। I made friends that day, उस दिन मैंने नए दोस्त बनाए। अ मंथ लेटर, एक महीने बाद, I was at my house watching them rebuild it. मैं दोबारा अपने पुराने जले हुए घर के पास आया, वो दोबारा बनाया जा रहा था। But this time it was different, लेकिन इस बार अलग था कुछ। I wasn't alone, मैं अकेला नहीं था। I was with two of my new friends from school, मैं अपने स्कूल के दो नए दोस्तों के साथ आया था। It took a fire for me to stop focusing on my feelings of insecurity and open up to all the wonderful people around me. एक आग ने मुझे वो सब सिखा दिया शायद जो मैं कभी नहीं सीख पाता। मेरे आसपास कितने अच्छे लोग थे जिनको मैं अवॉइड कर रहा था। मैं अपने पुराने स्कूल को मिस कर रहा था, अपने नए दोस्तों, अपने नए स्कूल में नए दोस्त बनाने की कोशिश नहीं कर रहा था। जबकि आज मुझे पता चला कि मेरे नए स्कूल के टीचर्स और लोग, जूनियर्स, सीनियर्स, बच्चे, बड़े, कितने ज़्यादा अच्छे लोग हैं, ठीक है। तो एक आग ने मुझे ये सब सिखाया, एक ट्रेजेडी ने मुझे ये सब सिखाया। I, I was sitting there watching my house being rebuilt when I realized my life was doing the same thing. मैं वहाँ बैठा था, मेरा घर दोबारा बनाया जा रहा था। एक तरीके से मेरी ज़िंदगी के साथ भी यही हो रहा था। जिस ज़िंदगी को मैं ये समझ रहा था कि नष्ट हो चुकी है, ख़त्म हो चुकी है, कुछ नहीं बचा, वो ज़िंदगी अब दोबारा संवर रही थी, दोबारा बन रही थी। तो मेरे घर के साथ साथ मेरी ज़िंदगी भी बन रही थी।
While we sat there on the curb planning my new bedroom, हम वहाँ एक कर्ब पे एक जगह पे बैठे हुए थे, मेरे नए बेडरूम की प्लानिंग कर रहे थे कि किस तरीके का बनवाएँगे। I heard someone walk up to me from behind and say, मैंने देखा कि मेरे पीछे से कोई चलते हुए आ रहा है, ठीक है, और उसने कहा does this belong to you, क्या ये तुम्हारी है? When I turned around to see who it was, जब मैंने पीछे, जब मैं पीछे मुड़ा और देखा कि कौन था जो मुझे आवाज़ दे रहा था, I couldn't believe my eyes, मुझे मेरी आँखों पे विश्वास नहीं हुआ। A woman was standing there holding my cat, एक औरत खड़ी थी जिसके गोद में मेरी बिल्ली थी। I leapt up and grabbed her out of woman's arms, मैं एक तरीके से कूदा और उस बिल्ली को उस औरत की हाथों से, बाहों से ले लिया। I held her, I held her close to me and cried out and cried into the beautiful orange fur. मैं बिल्कुल मेरे चेहरे के पास उस बिल्ली को ले आया और उसके सुंदर ऑरेंज फर में आँखें, मतलब चेहरा लगा के मैं रो रहा था। She purred happily, वो भी पर्रिंग कर रही थी लेकिन उनकी पर्रिंग खुशी बता रही थी। My friends were hugging me, मेरे दोस्तों ने मुझे गले लगा रखा था। हगिंग द कैट, कैट को गले लगा रखा था। जंपिंग अराउंड, हम सब खुशी के मारे झूम रहे थे। तो देखिए जिस जिस चीज़, ये लड़का कितना डिप्रेस हो गया था, इसकी कैट चली गई थी, इसका घर जल गया था, इसकी मम्मी मरते मरते बची थी, इसके नए स्कूल में इसके दोस्त वगैरह इसको पसंद नहीं आ रहे थे, लेकिन अब इसकी ज़िंदगी दोबारा संवर चुकी है, दोबारा सब कुछ ठीक हो रहा है। Apparently my cat had been so freaked by the fire that she ran over a mile away. शायद मेरी कैट इतनी ज़्यादा डर गई थी आग से कि वो लगभग एक मील भाग गई थी दूर डर के। Her collar had our phone number on it but our phones had been destroyed and disconnected. मेरी कैट के कॉलर पे हमारा फ़ोन नंबर लिखा हुआ था मैंने, लेकिन हमारे फ़ोन नंबर्स नहीं मिल पा रहे थे क्योंकि पुराने घर में सब कुछ जल चुका था। This wonderful woman took her in and worked hard to find out whose cat it was. ये जो वंडरफुल औरत थी उसने उस कैट को अपने घर में लिया और बहुत मेहनत करके पता लगाया कि ये बिल्ली किसकी है। Somehow she knew this cat was loved and sorely missed. शायद किसी तरीके से उस औरत को पता चल गया था कि जिसकी भी ये कैट है वो उस कैट को बहुत पसंद करता है और बहुत याद कर रहा है इस कैट को। As I sat there with my friends and my cat curled up in my lap, all the overwhelming feelings of loss and tragedy seems to diminish. जैसे मैं वहाँ अपने दोस्तों के साथ बैठा था, मेरी कैट मेरी गोद में कर्ल अप होके बैठी थी, लॉस और ट्रेजेडी की जितनी भी फीलिंग्स थी वो सारी जा रही थी धीरे धीरे और मेरी ज़िंदगी रीबिल्ड हो रही थी। I felt gratitude for my life, my new friends, the kindness of a stranger and the loud purr of my beloved cat. मैं बड़ा एहसानमंद था मेरी ज़िंदगी के लिए, मेरे नए दोस्तों के लिए, उस अजनबी औरत की काइंडनेस के लिए और मेरी प्यारी कैट की पर्रिंग साउंड के लिए। मैं बड़ा ही एहसानमंद था ज़िंदगी ने जो कुछ मुझे दिया था। My cat was back and so was I. मेरी कैट भी वापस आ चुकी थी और मेरी ज़िंदगी वापस आ चुकी थी, मेरी ज़िंदगी वापस ट्रैक पे आ चुकी थी। तो स्टूडेंट्स, यहाँ आपका लेसन ख़त्म होता है। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा बच्चों, आपके लाइक्स हमारे लिए बहुत ज़्यादा वैल्यूएबल हैं। जाने से पहले कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर दीजिएगा और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, नोटिफिकेशन बेल आइकन को जब नहीं दबाया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबाएं ताकि जैसे ही हम कोई नया वीडियो अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन तुरंत आपके डिवाइस तक पहुंच जाए। Thank you for being with us, keep loving, keep supporting.